हेलो फ्रेंड्स, मैं आनंद कुमार DARE class में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ का फिजिक्स। तो दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर हम आपको बता दें कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको नए अपडेट्स मिलते रहें। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं क्लास टेंथ के भौतिकी का चैप्टर वन प्रकाश का परावर्तन, जिसका फोर्थ पार्ट हम लोग आज करने वाले हैं। और इस पार्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे कि प्रतिबिंब क्या होता है और इसके कितने प्रकार होते हैं। साथ में हम लोग ये भी समझेंगे कि समतल प्रतिबिंब, समतल दर्पण से प्रतिबिंब जो है किस प्रकार से बनता है। तो दो टॉपिक आज हम लोग कवर करने वाले हैं इस वीडियो में, तो आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक बने रहिए। तो चलिए दोस्तों, आज हम समझते हैं कि क्या होता है प्रतिबिंब और इसके कितने टाइप्स होते हैं। तो चलिए दोस्तों, समझते हैं प्रतिबिंब क्या होता है और इसकी परिभाषा क्या है। तो किसी बिंदु स्रोत से आती प्रकाश की किरणें दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर मिलती है या जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है उसे बिंदु स्रोत का प्रतिबिंब कहते हैं। दोस्तों, अगर मान के चलिए कोई हमारे पास बिंदु स्रोत है और इस बिंदु स्रोत से प्रकाश का किरण आ रहा है और वह प्रकाश का किरण किसी दर्पण पर जाकर के आपतित हो रहा है और आपतित होने के बाद हम जानते हैं कि प्रकाश का परावर्तन होगा। वह परावर्तन के सभी नियमों का पालन करते हुए परावर्तित हो जाती है और परावर्तित हो करके अगर वह जिस बिंदु पर मिल रही हैं, किसी बिंदु पर वे सभी जाकर के मिलती हैं या फिर वो किसी बिंदु से आती हुई प्रतीत होती हैं, तो वह जो बिंदु है जहाँ पर ये मिल रही हैं या फिर जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत हो रही है वह बिंदु उस वस्तु का प्रतिबिंब कहलाएगा, यानी कि वह वस्तु ही हमें उसे दिखाई देगा प्रतिबिंब के रूप में। आपने देखा होगा कि जब हम आईने के सामने खड़े होते हैं तो हमारा प्रतिबिंब आईने में दिखाई देता है। वो इसलिए संभव हो पाता है क्योंकि हमारे से प्रकाश जो है परावर्तित होता है और फिर वह आपतित होता है प्रकाश सॉरी दर्पण पर, और दर्पण में प्रकाश के अपवर्तन, दर्पण पर प्रकाश के अपवर्तन के बाद जो है जिस पॉइंट पे मिलते हैं उसी पॉइंट पर हमारा प्रतिबिंब दिखाई देता है। दोस्तों, अब समझते हैं कि प्रतिबिंब जो है वो कितने प्रकार का होता है। तो प्रतिबिंब जो है दोस्तों दो प्रकार का होता है, एक होता है वास्तविक प्रतिबिंब और दूसरा होता है काल्पनिक प्रतिबिंब। आइए हम इन्हें चित्र के द्वारा समझने का प्रयास करें कि वास्तविक प्रतिबिंब और काल्पनिक प्रतिबिंब क्या होते हैं। तो दोस्तों, आपको ये दो चित्र दिखाई दे रहे होंगे, जिसमें हमने एक ये वाला जो चित्र है इसमें हमने वास्तविक प्रतिबिंब को समझाया है और ये जो दूसरा चित्र है इसमें हमने काल्पनिक या इसे आभासी प्रतिबिंब भी कहते हैं उसे समझाया है। तो समझते हैं वास्तविक प्रतिबिंब क्या होता है। मान के चलिए हमारे पास कोई एक दर्पण है या कोई परावर्तक पृष्ठ है, कोई भी दर्पण हो सकता है। यहाँ पर ये मैंने समतल दर्पण की तरह ही बना लिया है, लेकिन एक्चुअली में ये समतल दर्पण होगा नहीं, क्योंकि समतल दर्पण से प्रकाश का जब अपवर्तन होता है तो आपस में जब मिलती हैं तो वे एक जगह पर मिलती नहीं है, वो एक एक पॉइंट से आती प्रतीत होते हैं, यानी कि वहाँ पर सीधा समझिए कि वास्तविक नहीं काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। चलिए कोई बात नहीं, समझते हैं आगे।
तो हमारे पास एक परावर्तक पृष्ठ होगा <clears throat> जिस पे कोई बिंदु स्रोत से प्रकाश की किरण आएगा। तो आप लोग देख रहे हैं कि एक बिंदु स्रोत है, यहाँ से प्रकाश की किरणें जा रही हैं और प्रकाश की किरणें जा करके इस परावर्तक पृष्ठ पर आपतित हुई और यहाँ से टकराने के बाद ये परावर्तित हो गई। तो यहाँ पे जब प्रकाश का परावर्तन हो रहा है तो यहाँ पे प्रकाश के परावर्तन के सभी नियम का पालन हो रहा होगा। प्रकाश के परावर्तन के नियम जो आपने नहीं पढ़ा है तो हमारे पिछले वीडियो में जा कर के देख सकते हैं। इसमें हमने पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री जो बनाया है, इसमें हमने प्रकाश के परावर्तन और भी बाकी चीज़ों का डिस्कशन किया है और समझाया है बहुत ही अच्छी तरीक़ों से। चलिए दोस्तों समझते हैं यहाँ पे जब प्रकाश के परावर्तन के बाद ये ये प्रकाश की किरणें जो हैं जिस बिंदु पर, यानी कि इस बिंदु पर हमने देख रहे हैं कि आकर के मिल रही है, तो ये जो बिंदु है ये हमारा प्रतिबिंब होगा किसका, इस बिंदु स्रोत का। ये जो आप बिंदु स्रोत देख रहे हैं इसका प्रतिबिंब ये हो जाएगा। तो इस तरीके से ये जो प्रतिबिंब बना ये वास्तविक प्रतिबिंब है। वास्तविक प्रतिबिंब में क्या होता है दोस्तों कि परावर्तन के बाद जो आपतित किरणें, सॉरी परावर्तित किरणें हैं वो वास्तव में एक दूसरे से मिलती है। आपने यहाँ पर जैसे कि देख रहा है कि वास्तव में एक दूसरे से मिल रही हैं। लेकिन वही काल्पनिक या आभासी प्रतिबिंब में क्या होता है कि एक बिंदु स्रोत होता है, यहाँ पे आप देख रहे हैं, और बिंदु स्रोत से प्रकाश की किरणें इधर एक गया प्रकाश का किरण और एक प्रकाश का किरण इधर गया, दो दिशाओं में प्रकाश की किरण जा रहा है। यहाँ से प्रकाश का परावर्तन हो गया, प्रकाश का परावर्तन होकर के इस दिशा में प्रकाश परावर्तित होकर के चला गया और दूसरा जो प्रकाश का किरण है वो इस दिशा में गया है और वो वापस इसी दिशा में आ गया है, क्योंकि प्रकाश का परावर्तन का नियम कहता है जितने कोण बनाते हुए प्रकाश का किरण आपतित होगा उतना ही कोण बनाते हुए प्रकाश जो है परावर्तित हो जाता है, यानी आपतन कोण और परावर्तन कोण दोनों बराबर होते हैं। तो हम देख रहे हैं कि यहाँ पर प्रकाश का जो आपतित किरण है उसके साथ जो कोण बन रहा है वो 90 डिग्री का है। तो इस तरीके से आपतित किरण और परावर्तित किरण दोनों एक ही होंगी, यानी कि आएगा और उसी पथ पर वापस चला भी जाएगा। तो आया और ये चला गया। तो दोस्तों देख रहे हैं कि एक प्रकाश का किरण इस दिशा में जा रहा है और दूसरा प्रकाश का किरण इस दिशा में जा रहा है। ये वास्तव में क्या कभी एक दूसरे से मिल पाएंगी? नहीं मिल पाएंगी, क्योंकि इसका दिशा इधर की ओर है और इसका दिशा इधर की ओर है। तो ये आगे अगर हम बढ़ाते जाएँ तो कभी ये एक दूसरे से मिलने वाली भी नहीं है, अनंत में भी नहीं मिलेंगी। तो इसलिए हमने क्या कर रहे हैं कि काल्पनिक लेखा, काल्पनिक रेखा बना रहे हैं, काल्पनिक डॉट लाइन से बना रहे हैं, जिससे ये पता चल रहा है कि ये ये जो किरणें हैं एक बिंदु से आ रही हैं। तो ये हमने इसको आगे बढ़ा दिया, इसको भी डॉट लाइन से आगे बढ़ाया और जहाँ पे एक दूसरे से मिली, यानी कि इसी बिंदु से ये प्रकाश की किरणें निकल कर के आगे की ओर जा रही हैं। तो ये जो बिंदु है इन इस बिंदु स्रोत का प्रतिबिंब कहलाता है। दोस्तों आपने समझ गया कि वास्तविक प्रतिबिंब और काल्पनिक प्रतिबिंब में क्या अंतर है। वास्तविक प्रतिबिंब में परावर्तित किरणें वास्तव में मिलती हैं और काल्पनिक प्रतिबिंब या फिर आभासी प्रतिबिंब में जो परावर्तित किरणें हैं वास्तव में न मिलकर के काल्पनिक रूप से, इमेजिनरी रूप से एक दूसरे से मिलती, यानी कि वहाँ से आती हुई प्रतीत होती हैं। दोस्तों ये है दोनों में अंतर।
दोस्तों, वास्तविक और काल्पनिक प्रतिबिंब के बारे में आप दो बातें हमेशा याद रखें। पहला ये, वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा उल्टा बनता है, इसे पर्दे पर प्राप्त कर सकते हैं। दूसरी बात ये याद रखना है कि काल्पनिक प्रतिबिंब जो है हमेशा सीधा बनता है और इसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है। दोस्तों, अब हम समझते हैं कि किस तरीके से समतल दर्पण से प्रकाश का परावर्तन होता है और उससे किस प्रकार से प्रकाश किस सॉरी प्रतिबिंब बनता है। चलिए दोस्तों, इसे समझते हैं। तो आपने एक चित्र देख रहे हैं और इस चित्र में दिखाया गया है कि एक समतल दर्पण एम एम डैश है, जिसके सामने एक वस्तु ओ रखा गया है, जिसका प्रतिबिंब ओ डैश बन रहा है। ये चित्र आप देख रहे हैं जिसमें एक समतल दर्पण एम एम डैश रखा गया है और इस तरीके से समतल दर्पण में ये जो लाइनें इस तरीके से ड्रॉ किया गया है, ये इसे बता रही है कि कलर किया गया है, रजित किया गया है। इसके बाद हम इसके सामने एक वस्तु को देख रहे हैं, वो वस्तु यहाँ पर रखा गया है। दोस्तों, इस वस्तु से दो प्रकाश की किरणें निकल रही हैं। पहला किरण ये है और दूसरा किरण ये है। ये दोनों प्रकाश की किरणें यहाँ से निकल करके इस दर्पण पर आपतित हो रही हैं। तो पहला जो प्रकाश का किरण है वो इस पर लंबवत आपतित हो रही है। तो हमें पता है, याद रखना है हमें दोस्तों, कि जब भी प्रकाश का किरण किसी समतल दर्पण पर आपतित होती है लंबवत दिशा में, तो वह वापस उसी दिशा में वापस लौट जाती है। तो दोस्तों, हम देख रहे हैं कि प्रकाश की किरणें जो आ रही हैं वो लंबवत है, यानी 90 डिग्री का कोण बनाते हुए आ रही हैं, तो वो वापस इसी दिशा में लौट जाती हैं। इसके बाद देखिए, एक प्रकाश का किरण इस दिशा में आ रहा है और आपतित हो, यहाँ पे परावर्तित होकर के यहाँ से चला जा रहा है, परावर्तित होकर के। दोस्तों, इसके साथ ये जो अभिलंब बनाया गया है, इस अभिलंब के साथ यह आई एंगल बनाते हुए और आर एंगल बनाते हुए चला जा रहा है। आई एंगल बनाते हुए आपतित हुआ और आर एंगल बनाते हुए चला गया। दोस्तों, हम देख रहे हैं कि ये जो प्रकाश का किरण है, परावर्तित किरण, वो इस दिशा में जा रहा है और दूसरा जो है वो इस दिशा में जा रहा है। ये एक दूसरे से कभी मिलेंगे नहीं, यानी वास्तविक प्रतिबिंब नहीं बनेगा। तो हमें ये कल्पना करना पड़ेगा कि ये दोनों जो किरणें हैं वो किसी एक बिंदु से आ रही होगी। तो इस प्रकार हमने इसे पीछे की ओर डॉटेड लाइन से बढ़ा दिया, जिससे हमें पता चल रहा है जिससे हमें पता चल रहा है कि ये जो पॉइंट हैं, जो आप देख रहे हैं कि यहाँ से ये किरणें आपस में, सॉरी, यहाँ से निकल रही हैं। तो ये जो पॉइंट आप देख रहे हैं ओ डैश, इस वस्तु का क्या कहलाएगा, प्रतिबिंब कहलाएगा। एक बात याद रखिएगा, जितना वस्तु का इस दर्पण से दूरी होता है उतना ही दर्पण और प्रतिबिंब के बीच की दूरी होती है, यानी कि प्रतिबिंब दूरी और वस्तु दूरी दोनों क्या होते हैं, बराबर होते हैं। चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। आगे के वीडियो में बने रहें, देखते रहें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और नए वीडियो के लिए आप बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। Thanks.